फ्रेंड्स, मैं Abhishek Joshi, electrical engineer in Birla group of companies. दोस्तों, आज हम लोग बात करेंगे UPS के बारे में। हमारे एक व्यूअर ने कमेंट किया था कि industries में UPS का यूज़ क्यों किया जाता है। तो UPS एक्चुअल में होता क्या है, UPS की रिक्वायरमेंट क्यों रहती है industries में, पर्पस क्या होता है UPS का, ये सब आज हम लोग देखेंगे इस वीडियो में। तो दोस्तों, बिना टाइम वेस्ट किए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, UPS का मतलब होता है अनइंटरप्टेड Power Supply. इसका मतलब ये है कि ये ऐसी Power Supply है जो अनइंटरप्टेड काम करती है, कंटिन्यूस रनिंग रहती है, बिना इंटरप्ट हुए कंटिन्यूस अपनी सर्विस प्रोवाइड करती है। पर अब दोस्तों सवाल आता है कि हमें अनइंटरप्टेड Power Supply की रिक्वायरमेंट ही क्यों है। हमारे पास ऑलरेडी Power Supply तो अवेलेबल है, industries में Power Supply अवेलेबल होती है तभी तो industries प्रॉपरली वर्क कर पाती है। तो ऐसे में आपको UPS की रिक्वायरमेंट क्यों है? तो मान लीजिए अगर industries में कोई प्रॉब्लम आती है जिसके वजह से पूरा Power Supply कट ऑफ हो जाता है, तो ऐसे में हमारे जो कंप्यूटर्स है, हमारे जो सर्वर्स है, वो ऑफ होने के वजह से आपका पूरा डेटा लॉस हो सकता है। तो ऐसी जो क्रिटिकल चीज़ें होती है, जो सर्वर्स होते हैं, आपके जो कंप्यूटर्स होते हैं, उन नेटवर्क्स में हम लोग UPS का इस्तेमाल करते हैं ताकि अगर पावर कट ऑफ हो जाए, अगर आपका पावर प्लांट ट्रिप हो जाए, उस केस में आपकी पूरी Power Supply इंटरप्ट हो जाएगी। इस कंडीशन में हम ये नहीं चाहते कि हमारा जो सर्वर है वो कहीं ना कहीं डिस्टर्ब हो, हमारे जो कंप्यूटर्स है उनमें जितना डेटा है, जो भी काम चल रहा है वो इंटरप्ट हो और उसमें जो भी डेटा सेव है, जो भी काम आप कर रहे हैं वो डेटा कहीं भी लॉस हो। इस पर्पज़ के लिए बेसिक वे में हम लोग industries में UPS का इस्तेमाल करते हैं। तो दोस्तों, कंप्यूटर्स के लिए UPS का इस्तेमाल किया जाता है, ये एक बहुत ही बेसिक वर्क है। अगर हम industries में एक लेवल ऊपर की बात करें तो जो डीसीएस होता है, जिसे डिस्ट्रीब्यूटेड कंट्रोल सिस्टम भी कहा जाता है, आप सिंपल वे में समझिए कि जो कंट्रोल रूम होता है किसी भी industries में, उन कंट्रोल रूम में जो सर्वर्स होते हैं, जो डीसीएस होता है, पीएलसी होती है, इन सभी को हम लोग UPS से Power Supply करते हैं। UPS एज अ बैकअप हम लोग यूज़ बिल्कुल करते हैं, क्योंकि अगर आपका पावर फेलियर होता है, अगर पावर प्लांट ट्रिप होने के वजह से कंप्लीट पावर ब्लैकआउट होता है, तो उस केस में आपको डीसीएस में, आपके कंट्रोल रूम में पावर अवेलेबल चाहिए। ऐसे में जो क्रिटिकल ड्राइव्स है, जैसे कंट्रोल रूम एक क्रिटिकल एरिया है जहां हर वक्त आपको पावर की सप्लाई अवेलेबल होनी चाहिए, तो ऐसे जो क्रिटिकल एरियाज होते हैं, जो क्रिटिकल वर्क होते हैं, उनको कंटिन्यूस रनिंग बनाए रखने के लिए हमें Power Supply की ज़रूरत होती है। एक ऐसी Power Supply की रिक्वायरमेंट होती है जो अनइंटरप्टेड वे में काम कर सके। तो ऐसी जगहों पर हम लोग UPS का यूज़ करते हैं। अब दोस्तों बात आती है कि UPS बेसिकली होता क्या है, किस तरीके के अरेंजमेंट UPS में होते हैं। तो देखिए, UPS सिंगल फेज का भी आता है, UPS थ्री फेज का भी आता है। अगर एक स्मॉल स्केल industries है या कमर्शियल लेवल पर अगर आप बात करें तो सिंगल फेज UPS का ही यूज़ होते हुए आप देखेंगे। पर जब आप industries में जाएंगे तो industries में आपको सिंगल फेज का UPS भी देखने को मिलेगा, थ्री फेज का UPS भी आपको industries में देखने को मिल जाएगा।
तो बेसिकली दोस्तों UPS में एक मेन सप्लाई होता है, जैसा इस ब्लॉक डायग्राम में आप देख सकते हैं कि एक मेन सप्लाई हमने लिया है, उसके बाद हमने एक रेक्टिफायर सर्किट लगाया है जो एसी को डीसी में कन्वर्ट करेगा। देखिए industries में जो मेन सप्लाई अवेलेबल होती है वो तो एसी होती है, पर UPS में हमें डीसी में कन्वर्शन की रिक्वायरमेंट पड़ती है क्योंकि हम लोग बैटरी का यूज़ यहाँ पर करते हैं। तो आपके पास जो ऑलरेडी एसी पावर अवेलेबल है उस एसी को हम लोग पहले डीसी में कन्वर्ट करते हैं रेक्टिफायर सर्किट का यूज़ करके, और उस डीसी को हम लोग बैटरी में स्टोर करते हैं। अब जब भी आपको अनइंटरप्टेड Power Supply की रिक्वायरमेंट पड़ेगी तो इस बैटरी में पावर स्टोर है, इस बैटरी से अब आप पावर लेंगे। अब बैटरी में जो पावर है वो तो डीसी में अवेलेबल है, पर आपकी जो भी रिक्वायरमेंट है वो तो एसी पर वर्क करती है। तो हम एक इन्वर्टर सर्किट लगाएंगे जो डीसी को एसी में कन्वर्ट करेगा और फिर उस एसी पावर को आप लोड में इजीली यूज़ कर सकते हैं। तो ये एक बहुत ही बेसिक डायग्राम है, बेसिक ब्लॉक डायग्राम है UPS सिस्टम का कि पहले आप एसी को डीसी में कन्वर्ट करते हैं, आप बैटरी का यूज़ करते हैं, उसके बाद इन्वर्टर सर्किट के हेल्प से आप अगेन डीसी को एसी में कन्वर्ट करते हैं और फिर उस एसी पावर को अनइंटरप्टेड आप यूज़ कर सकते हैं। यहाँ दोस्तों आपके माइंड में ये सवाल आ सकता है कि आप एसी को पहले डीसी में कन्वर्ट कर रहे हैं, फिर डीसी को वापस एसी में ही कन्वर्ट कर रहे हैं, तो आप उसे एसी में ही क्यों नहीं रहने देते? तो देखिए एसी सप्लाई को, एसी पावर को आप कहीं पर स्टोर करके नहीं रख सकते। आपके यहाँ जो जनरेशन हो रहा है, जो ऑलरेडी अवेलेबल पावर है वो एसी में है, ये बात सही है, और आपको जिस पावर की रिक्वायरमेंट है वो भी एसी पावर ही है। पर प्रॉब्लम ये है कि एसी पावर को आप कहीं पर स्टोर करके नहीं रख सकते, पर डीसी पावर को आप बैटरी में ज़रूर स्टोर कर सकते हैं। तो इसीलिए हम लोग पहले एसी को डीसी में कन्वर्ट कर रहे हैं ताकि हम बैटरी का यूज़ कर पाएँ, और फिर जब भी आपको रिक्वायरमेंट होगी आप इस बैटरी का यूज़ करके डीसी को अगेन एसी में कन्वर्ट करिए इन्वर्टर सर्किट का यूज़ करके, और उस एसी पावर को आप यूज़ कर लीजिए। तो इस तरीके से जो क्रिटिकल एरिया होते हैं industries में, जैसे डीसीएस होता है, कंट्रोल रूम होता है, पीएलसीज होती है, इन सभी में UPS सप्लाई का यूज़ किया जाता है। तो दोस्तों ये बहुत इंट्रोडक्शन वे में UPS के बारे में मैंने बताया है, इसको और एडवांस लेवल में भी हम वीडियो बना सकते हैं। तो अगर UPS जैसे ऑनलाइन UPS होता है, ऑफलाइन UPS भी होता है, तो अगर आपको डिटेल में इसके आगे एक स्टेप आगे का वीडियो चाहिए हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। मैं आपसे मिलता हूँ कल ऐसे एक इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ, तब तक अपना ध्यान रखिए। Good bye.